पर मिले शिंदे पवार टैंशन में मोधी सरकार रिष्टे की डोर कितनी कच्छी कितनी पक्की क्या एक साथ चलेंगे शिंदे शरत नमस्कार NMF News देख रहें आप और मैं हूँ आपके साथ वाकिश्वा पांडे महारास्त में इस साल वधान सभा चुनाव होने हैं लेकिन चुनाव से पहले कुछ पुराने रिष्टे फिर से जुड़ते हुए दिखाई दी रहे हैं अब आप ये सोचेंगे कि कहीं कि एक नाजश्वंदे फिर से तो नहीं मिल रहें लेकिन ऐसा बिल्कुल है यहां संपर्घ पुराने हैं लेकिन संबंद फिर से नहीं जुड़ने जा रहे हैं एक पुरानी डूर जो टूट चुकी थी वो फिर से जुड़नी है पुर दूर है एक नाश्वंदे और शिन्दे ने शरत पवार का स्वागत किया और फिर दोनों के बीच खूब लंबी चरचा। चलिए पहले तस्वीरे देखिए आप शिन्दे और शरत पवार के। तो ये मुलाकत पहली बार नहीं है। 20 दिन में दूस्टरी बार मुलाकात कर रहे हैं शिंदे और शरत वार की अब ये तस्वीरे देखे तो सभी के मन में सवाल उठ रहे हैं कि आखिर दोनों के बीच क्या खिचुड़ी पक रही है लेकिन ये तो वो दोनों ही जाने की आखिर क्या बात्चत हुई है लेकिन सूत्र कह रहे हैं कि दोनों के बीच मराथा अरक्षन को लेकर बात्चत हुई है कुछ राजनितिक जानकार कह रहे हैं कि अपनी पाती को एक बड़ा संदिश देनी की कोशिश कर रहे हैं शरत पवार भी और एकनाच शिंदे भी या फिर भविश्य की राजनितिक संभावनाओं को तलाशने के लिए ऐसे मुलाकत हो रही है ये तो वो दो नहीं जानते हैं आपको बता दें इससे पहले भी 22 जुलाई को शिंदे और शरत पवार के बीच मुलाकत हुई थे तब भी राजनितिक गल्यारों में खूब बतोले बाजी हुई कि शरत पवार शंदे के साथ आ रहे हैं लेकिन तब भी ये सामने निकल कर आया कि स्केचाई के मुद्दे, दूद की कीमतों और चीनी कारखानों से संभदित मुद्दों पर दोनों की चर्चा हुई है शरत पवार की बात करें तुदेश में हुए लोकसभा चुनाव में भारास्ट की 48 सीटों में से शरत पवार को 8 सीटों मिली थी कोई चोटी मोटी बात नहीं है क्योंकि भती जे अजित पवार जी तो उनसे अलग हो गए यहां वन मैन आर्मी शरत पवार जी हैं लड़े और आठ सीटों उनके खाते में चले गई थी वधान सबा चुडाव महत जल्दी आने वाले हैं उससे पहले यह मुलाकाते राजनितिक गल्यारों में बहुत सारी बाते ला रही है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि शिंदे और शरत पवार एक हो रहे हैं आपको बता दे कुछ समय पहले भी चर्चा होई थी कि अजीत पवार गुठ के 15 विधायक शरत पवार के साथ जा सकते हैं और अगर ऐसा होता है असल में भी कि अजित पवार गुच के विधायक शरत पवार की साथ जाते हैं तो यहाँ पर शिंदे की मुश्किले बढ़ सकती है क्योंकि यह वही अजित पवार है जो कि शरत पवार से अलग होकर शिंदे जी से हाथ मिलाने गए थे तो शिंदे जी की टेंशन तो बढ़नी है ऐसे में लगातार मुलाकाते जो हो रही है कहीं ने कहीं ये मोधी सरकार की भी टेंशन बढ़ा रही है क्योंकि यहां तो शिंदे जी ने हाथ तो मिला लिया बीज़पी से लेकन शरत पवार जी से यदी एकना शिंदे हाथ मिला रहे हैं तो यहां पर मोधी सरकार की भी टैंशन बढ़ती हुई दिखाई दी थी है सब लोग यही सोच रहें कि क्या फ़र से शिंदे और शरत पवार के रिष्टे जुड़ जाएंगे सभी की नजर इसी पर है आपको बता दे शरत पवार से पहले मनसे चीफ राज ठाकरे ने भी शिंदे से मुलाकात की थी सीम शिंदे और राज ठाकरे के बीच हुई मुलाकात में मुंबई में बीडीडी चॉल के पुनर्विकास, पुलिस कॉलोनियों के पुनर्विकास, घरों की उप्लब्विता पर बात हुई इस मुलाकात के समय मनसे के कई बड़े नेता भी सीम आवास पर मौच होथ थे कि कई ऐसा तो नहीं कि उद्दव ठाकरे भी देविन फंडविस का हाथ मिला रहे हैं तो महारास्ट का चुनाव अब तो बहुत इंट्रेस्टिंग दिखाई दी रहा है इदर शरत पवार और शंदे मिल रहे हैं इदर शंदे की मुलाकात राच ठाकरे से भी हो रही है तो एक तरफ एक ही लिफ्ट में फड़नवीस और उद्दव ठाकरे दिखाई दी रहे हैं तो क्या महारास्ट चुनाव आप लोगों के लिए इंट्रेस्टिंग है क्या आप लोगों को भी जानना है कि महारास्ट चुनाव मिजबर क्या होता है किसके हाथ आती है सत्ता की चावी क्योंकि शुरत पवार भी यहाँ पर एक बड़े हीरो की तौर पर अपनी भूमिका निभाएंगे और इस भूमिका में कौन किसके साथ जाएगा किसके रिष्टे जुडेंगे, किसके तूटेंगे यह तो समय आने पर ही पता लगेगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को शेर ज़रूर कीजिए क्योंकि इस समय महारास्ट के बारे में जानने के लिए हर कोई उचसुक है और साथी साथ कॉमेंट करकर ज़रूर बताईए कि क्या शरत पवार को शिंदे से हाथ मलाना चाहिए और साथी साथ लाइक बीटी चेर धन्य बात